लूका रचित सुसमचार चौथा अध्याए फिर ईश्यू पवित्रात्मा से भरा हुआ यर्दन से लोटा और चालिस दिन तक आत्मा के सिखाने से जंगल में फिरता रहा और शेतान उसकी परिक्षा करता रहा उन दिनों में उसने कुछ नखाया और जब वे दिन पूरे हो गए तो उसे भूक लगी और शेतान ने उससे कहा यदि तू परमेश्वर का पुत्र है तो इस पत्थर से कहा कि रोटी बन जाए इश्यू ने उसे उत्तर दिया कि लिखा है मनुश केवल रोटी से जीवित न रहेगा तब शेतान उसे ले गया और उसको पल भर में जगत के सारे राज्य दिखाए और उससे कहा मैं यह स तब तेरा हो जाएगा इश्यू ने उसे उत्तर दिया लिखा है कि तू प्रभू अपने परमेश्वर को प्रणाम कर और केवल उसी की उपास न कर तब उसने उसे यरुशले में ले जाकर मंदिर के कंगूरे पर खड़ा किया और उससे कहा यदि तू परमेश्वर का पुत खालेंगे ऐसा ना हो कि तेरे पाउं में पत्थर से ठेस लगे इश्यू ने उसको उत्तर दिया यह भी कहा गया है कि तू प्रभू अपने परमेश्वर की परिक्षा न करना तब शयतान सब परिक्षा कर चुका तब कुछ समय के लिए उसके पास से चला गया फिर देश में फैल गई और वह उनकी आराध नालायों में उपदेश करता रहा और सब उसकी बढ़ाई करते थे और वह नासरत में आया जहां पाला पोसा गया था और अपनी रीती के अनुसार सब्द के दिन आराध नालायों में जाकर पढ़ने के लिए खड़ा हुआ यशाया भिश्दृत्ता की पुस्तक उसे दी गई और उसने पुस्तक खोल कर वह जगह निकाली जहां यह लिखा था कि प्रभू का आत्मा मुझ पर है इसलिए कि उसने कंगालों को सुसमचार सुनाने के लिए मेरा अभिशेक किया है और मुझे इसलिए भिजा है कि बंध पुस्तक बंध करके सेवक के हाथ में दे दी और बैठ गया और अराधनालाई के सब लोगों की आँख उस पर लगी थी तब वह उनसे कहने लगा कि आज ही यह लेक तुमारे सामने पूरा हुआ है और सब ने उससे सराहा और जो अनुग्रे की बातें उसके मुह से निकलती थी उनसे अचमभा किया और कहने लगे क्या यह युसुफ का पुत्र नहीं उसने उससे कहा तुम मुझ पर यह कहावत अवश्य कहोगे कि हे वैद्य अपने आपको अच्छा कर जो कुछ हमने सुना है कि कफर नहूं में किया गया है उससे यहां अपने देश में भी कर और म में बहुत से विध्वाएं थी पर एलिया उनमें से किसी के पास नहीं भेजा गया केवल सैदा के सार्फत में एक विध्वा के पास और इलिश्य भषड़ता के समय इसराइल में बहुत से कोड़ी थे पर नामान सूरियानी को छोड़ उनमें से कोई शुध नहीं किया गया ये बातें सुनते ही जितने आराध नालाय में थे सब क्रोथ से भर गए और उठकर उसे नगर से बाहर निकाला और जिस पहाड पर उनका नगर बसा हुआ था उसकी चोटी पर ले चले कि उसे वहां से नीचे गिरा दें पर वह उनके बीच में से निकल कर चला गया फिर वह गलील के कफर नहूम नगर में गया और सब्च के दिन लोगों को उपदेश दे रहा था वे उसके उपदेश से चकित हो गए क्योंकि उसका वचन अधिकार सहित था आराद नालाय में एक मनुष था जिसमें अशुध आत्मा थी वह उचे शब्द से चला उठा हे इशु नासरी हमें तुझ से क्या काम क्या तू हमें नाश करने आया है मैं तुझे जानता हूँ तू कौन है तू परमेश्वर का पवित्र जन है इशु ने उसे डाट कर कहा चुप रहे और उसमें से निकल जा तब दुष्टातना उसे बीच में पटक कर बिना हानी पहुँचाए उसमें से निकल गई इस पर सब को अचंबा हुआ और वे आपस में बाते करके कहने लगे यह कैसा वचन है कि वह अधिकार और सामर्थ के साथ अशुध आत्माओं को आग्या देता है और वे निकल जाती हैं सो चारों और हर जगे उसकी धूम मच गई वह आरादनालाय में से उठकर शमौन के घर में गया और शमौन की सास को जवर चढ़ा हुआ था और उन्होंने उसके लिए उससे बिंती की उसने उसके निकट खड़े होकर जवर को और वे उस पर से उतर गया और वे तुरंत उठकर उनकी सेवा टहल करने लगी सूरज जूपते समय जिन जिन के यहां लोग नाना प्रकार की बिमारियों में पढ़े हुए थे वे सब उन्हें उसके पास लियाए और उसने एक एक पर हात रखकर उन्हें चंगा किया और परमेश्वर का पुत्र है बहुतों में से निकल गई पर वे उन्हें डाटता और बोलने नहीं देता था क्योंकि वे जानते थे कि यह मसी है जब दिन हुआ तो वे निकल कर एक जंगली जगह में गया और भीड की भीड उसे ढूरती हुई उसके पास आई और उसे रोकने लगी कि हमारे पास से नजा परन्तु उसके पास आई परन्तु और लगाए ज़िए.